नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। आइए आज हम सभी जानते हैं कि किन किन बीमारियों में और किन किन लोगों को जीरे का पानी पीना चाहिए, क्योंकि यह उनके लिए बेहद फायदेमंद होता है। जी हाँ, जिन्हें हार्ट की प्रॉब्लम है, यानी कि हार्ट का खतरा है, उन्हें बॉडी में कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने के लिए जीरे का पानी पीना चाहिए। इससे हार्ट की प्रॉब्लम से बचा जा सकता है। इसके अलावा इससे बॉडी के टॉक्सिन्स दूर होते हैं। यह स्किन प्रॉब्लम जैसे कि पिंपल्स, दाग धब्बों से आपके शरीर की और ख़ास करके फेस की सुरक्षा करता है। पिंपल्स फेस पर आते हैं, दाग धब्बे कहीं भी हो सकते हैं आपके शरीर पर, इनसे छुटकारा पा सकते हैं आप जीरे का पानी पी करके, क्योंकि ये स्किन प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करता है। जिनका वज़न ज़्यादा है वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे बॉडी का मेटाबॉलिज्म बढ़ता है और वज़न कम होने लग जाता है। जिन्हें मसल्स पेन रहती है वो इस ड्रिंक से ब्लड सर्कुलेशन ठीक हो जाता है अगर इसका सेवन करते हैं तो। इससे मसल्स रिलैक्स होती हैं और पेन दूर होता है। जिनका डाइजेशन खराब होता है तो वो जीरे के पानी का सेवन करें। इसमें मौजूद फाइबर्स डाइजेशन इम्प्रूव करते हैं। यह एसिडिटी जैसी पेट की प्रॉब्लम से आपको बचाते हैं। जिन्हें डायबिटीज़ की संभावना है, यानी कि जो लोग शुगर से पीड़ित होने के खतरे के आसपास हैं, उन्हें इससे बॉडी में ग्लूकोज का लेवल मेंटेन रहता है अगर आप जीरा का पानी पीते हैं तो, इसीलिए उन्हें जीरे का पानी पीना चाहिए। यह डायबिटीज़ से आपको बचाता है। जिन्हें खून की कमी है, यानी कि एनीमिया रोग है जिनको, तो वो लोग जीरे का पानी ज़रूर पिएं, क्योंकि इसमें आयरन होता है जो एनीमिया यानी कि खून की कमी से आपको बचाता है। इसके अलावा जिन्हें बीपी की प्रॉब्लम है, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, वो इससे ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर हो जाता है अगर जीरे का पानी सेवन करते हैं तो यह बीपी को कंट्रोल कर लेता है। तो अगर आप अपनी इन बीमारियों को जो जो हमने बताई इनको दूर करना चाहते हैं तो आप जीरे का पानी पी सकते हैं। आप सभी के लिए बेहद लाभकारी साबित होगी दोस्तों। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।